Unusual Foods That Only Exist In India Adventure अब भारत के खाने की बात आती है तो हमारे दिमाग में छोले भटूरे से लेकर राजमत चावल तक हर एक शांदा डिश घूमने लग जाती है पर दोस्तों आज हम आपको भारत के कुछ ऐसे अनोखे फूड आइटम्स के परें बताने वाले हैं जिनका नाम सुनकर आप वाकई दंग रह जाएंगे दोस्तों हाथ के पैर से लेकर लाल चीटियों तक के हर एक चीज भारत में खाय जाती है वो भी कुछ अलग अंदास में और वो अंदास आपको हमारी इस वीडियो में बखूबी देखने को मिलेगा बस वीडियो में अंत तक बने रहेगा स्नेल्स हमें पता आप यहीं सोच रहे हैं कि सनेल्स कैसे किसी फूड आइटम में टेस्ट बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों हम आपको बता दें कि यह भारत है, यहाँ पर हर एक चीज को स्वाजिश्ट बनाना लोगों को बखुबई आता है, ऐसे में इन स्नेल्स को यूही नहीं खाया जाता है, बलकि जिन्दा पकाया जाता है और फिर सुखा दिया जाता है, उसके बाद इसकी बाड़ कि जरूरी हिस्सों को निकाल कर अलग कर दिया जाता है, फिर थोड़ी देर के लिए यूही रखकर अच्छी तरह से धोया जाता है, और फिर बारी आती है इसे सबजी में डालने की, क्योंकि भारत के लोगों को हर चीज सबजी की तरह बनाने में बड़ा मज़ा आता है, औ और इस सवाद आपको भारत के लावा और कहीं नहीं मिलेगा, मुंबाई स्ट्रेट फूड अगर आप भारत में रहते हैं तो बेशक आपने मुंबाई के स्ट्रेट फूड के बर में सुनाओगा, क्योंकि वहां का खाना वाकए में लाजवाब होता है, क्योंकि कुछ अनो यह सबी चीजें भारत को छोड़ कर बाकी लोगों के लिए नई ही हैं, क्योंकि वो तो दूद से आइस क्रीम और शेक के अलावा और कुछ बनाना सीखी नहीं पाए, लेकिन हम यहां पर दूद से अलग लगता है कि ऐसी ऐसी मिठाईयां बना कर त्यार कर देते हैं, कि लो हमें कॉमेंट बॉक्स में बता दो तो इन्हें किसी चटपटी चीज की तरह बना कर तयार किया जाता है दोस्तों सेंट्रल एशिया में कई सालों से बैंबू की खेती होती है ऐसे में लोग इन्हें खाने में कोई कसर नहीं छोड़ते और ये कितना लाजवा बनता है, वो आप इसे देखकर पहचान गए होंगे बी लारवे अब आप एक और हैरान करने वाले इंडियन फूड के बारे में सुनिए जो कि कुछ और नहीं बलकि मदुमक्खी का लारवा है जिसे बी लारवे कहकर बुलाया जाता है हम आपको बताते हैं, आपको भले ही इसे देखकर अजीब लग रहा हो लेकिन अब ये बात तो आप सबी जानते हैं कि भारत में तरह तरह के लोग रहते हैं जादर्द होता है, लेकिन हम आपको ये भी बता दें कि ये बिल्कुल भी जहरीली नहीं होती है इन फैक्ट इससे बनकर तयार होने वाली चटनी भारत में बहुत ही जादा मशूर है जहां भारत के 36 गड़ और जारकन जैसे राज्यों में इसे बना कर तयार किया जाता है जिसमें यहां के लोग विनेगर, शुगर और तरह तरह के मसाले डाल कर उसे तयार करते है अब दोस्तों जायर सी बात है कि भारत में मसाले और लोगों के हाथ का जादू जब मिल जाता है तो कोई भी चीज़ शांदार लगती ही है फिर चाहे वो चीटी की चटनी ही क्यो नव सिल्क वाम दोस्तों सिल्क वाम भी भारत के कई लाकों में खाया जाता है जहां पहले इसे काफी अच्छे से उबाल दिया जाता है और फिर इसे पकाया जाता है जिसमें कई तरह के मसाले मिक्स किये जाते हैं और फिर लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं अब पतानी लोग इसे कैसे खाते हैं पर यह बात तो पकी है कि शुद्ध शाकाहर इंसान के लिए इनके बारे में अकेले सोचना एक खतरे से खाली नहीं है क्यों दोस्तों सहीगा नहीं है फ्रॉग्स दोस्तों अगर आपको हमारी तरह मेंड़क को चलते देखकर अजीब से लगता है तब तो आपका सोच में पढ़ने वाले हैं क्योंकि हमारे भारत के कई लाकों में मेंड़क को खाया जाता है और भारत में खाया जाने वाले मेंड़क का नाम इंडियन बुल फ्रॉग है जिसे जंपिंग चिकन के नाम से भी जाना जाता है इने खाने वाले लोगों का कहना है कि से खाकर कई सारी बीमारी उसे छुटकारा मिलता है खास करके पेट से जोड़ी समस्या इन मेंडकों को खाने से जल्दी भाग जाती है जहां कई लोगों का ये भी कहना है कि इसका स्वाद विल्कुल चिकन जैसे ही होता है हो भी सकता है क्योंकि हम मेंड़क के खाने के बारे तो नहीं बता सकते हैं लेकिन हाँ ये जरूर बता सकते हैं कि हमारे भारत का स्वाद वाकभी में लाजवाब है जहां हम किसी भी चीज़ को स्वाधिष्ट बनाने का दम रखता है हाँ तो साथ ही वीडियो को लाइक करते चलिए ताकि हम फ्यूचर में इसी तरह के इंटरस्टिंग वीडियो लाते रहें अलिफेंट फूट आप अपना दिमाग दोडाएं तो आपको पता ही होगा कि इस प्लांट का स्वाध पनीर को टक कर देता है हालाकि इसे साफ करने से लेकर इसे पकाने तक का काफी लंबा प्रोसस है लेकिन जब इसकी सब्सी बन कर तयार होती है ना तो वाकई में बड़ी लजीज लगती है जिसे देखकर आप ये नहीं कह सकते कि ये अजीब और गंदे से दिखने वाले प्लांट की सब्सी है वैसे हम आपको बता दे कि इस ऐलिफन्ट फुट नाम के प्लांट को खाने से आँखों से संबन्दे तो रोग बड़ी जल्दी दूर हो जाते है रोस्टेड रैट्स तो वो किसी भी चीज़ को खाने पर मजबूर तो हो ही जाएगा ये तो फिर भी चूहे है हलाकि अब ये तो नहीं है कि हम लोग मार्केट में जाकर चूहों को खरीद कर इनका सेवन करते है ठीक वैसे ही जैसे चायना, कोरिया, जापान जैसे देशों में किया जाता है अब दोस्तों आप भारत में बनने वाले इस फूड आइटेम के बारे में जान लीजिए जहांपर भारी मातरा में मच्छुआरे शृम को इकठा करते हैं और फिर इससे ला ज़वाब डिश तयार करते हैं जैसे गारलिक और बाकी इंग्रिडियंट्स के साथ मिला कर बना जाता है और भारत के कई सारे मच्छुआरे से खाना पसंद करते हैं अलाकि इसे बनाने का तरीका भारत में वही है जो अमेरिका में है क्योंकि अमेरिका में भी उसी तरह इसे बना कर तयार किया जाता है जिस तरह भारत में बना कर तयार किया जाता है लेकिन भारत के मसाले अलग तरह का स्वाद इसमें डाल देते हैं जिसकी वज़े से जो क्योंकि भारत के मसाले वाकई में चीजों का स्वाध बदलने की हिम्मत रखते हैं बाकि आपको कौन सा इंडियन फूड आइटम सबसे ज़्यादा पसंद है वो आप हमें कॉमेंट में ज़रूर बताना अब वक्त है आपसे अलविदा लेने का और ऐसे इंट्रेस्टिंग व सकतव सकते हैं शेटम सकते हैं अगर को क्यों आपसे अज़ को कि आपसे रखते हैं ताइटम वो आपसे एंडिया आपसे घंग कैण सा इंगरूर एंगरूर आपसे कमक्त हैं तो